जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का शिक्षक परिवार GURUJI WORLD EXAM STUDY platform में। उम्मीद है आप और आपका परिवार बेहतरीन और उम्दा होगा। दोस्तों, इस समय सबसे बड़ी समस्या आपके सामने जो आ रही है वो UPTET RESULT को डाउनलोड करने में। सरकार भी आप सभी को चैलेंज कर रही है कि अगर आपने यूपी टेट का रिजल्ट डाउनलोड कर लिया पोर्टल पर तो मान जाऊँगा आप सबसे बढ़िया आदमी हैं। तो हम बात करेंगे दोस्तों 10% या 12% ही रिजल्ट अभी डाउनलोड हो पाए हैं। जैसे जैसे रिजल्ट डाउनलोड हो रहे हैं वैसे वैसे बच्चे हमें मेल कर रहे हैं कि सर इतना इतना स्कोर। हम 2 से 3 जो खबरें हैं कोर्ट केस से लेकर एनआईओएस बाहर, डीएलएड बाहर, btc बाहर या बीएड बाहर, इन 3 खबरों को बताने वाले हैं और रिजल्ट तो चेक करते रहिएगा। साथ ही साथ मैं बता दूँ, एक बच्चे ने जो अपना रिजल्ट भेजा है 137 नंबर का, जो मोहम्मद यूसुफ करके है, पूजा कुमारी का एक स्कोर आया है 134 नंबर, 124 नंबर आया है प्रतीक मिश्रा का आया है, ठीक है ना। इस तरीके के बहुत से मेल पर हमें देखने को मिले हैं और हमारे नोट्स काफ़ी कारगर आपके एग्जाम में साबित रहे। खैर कोई बात नहीं उसकी, लेकिन दूसरी तरफ हम यही पीपीटी को छोड़ के एक फेक पीपीटी जो आपके पोर्टल पर वायरल हो रही है, आपने देखा भी होगा इसे, जिसमें लिखा है कोर्ट केस। अब ये कोर्ट केस को बनाकर एक बच्चे ने, बुद्धिहीन वर्गों का ये काम होता है, और उसको बना के फेक न्यूज़ बना के और उसको जो है, अ, चस्पा कर दिया और कह दिया कि भाई बीएड की वजह से ये समस्या आ रही है। अब मैं आपको बता दूँ, ऐसा कोई समस्या नहीं है। जिन बच्चों के दिमाग में दो चीज़ें हैं, जो बच्चे बीएड कर रहे हैं, btc एनआईओएस कर रहे हैं, जिन बच्चों के दिमाग में अगर दो चीज़ें हैं कि अगर बीएड की वजह से रिजल्ट नहीं खुल रहा है, इसकी वजह से रिजल्ट नहीं खुल रहा है, बेटा देखो सबसे पहली बात, अगर रिजल्ट नहीं खुलता तो ये रिजल्ट जो बाकी 10 से 12% रिजल्ट हैं वो नहीं आते सामने, पहली बात तो ये, ठीक है ना। तो ऐसा कोई कोर्ट केस वाला नहीं है। हाँ, एक समस्या यहाँ पर यह है, सरकार की नाकामी है। सरकार की नाकामी यह है, यहाँ पर आपने देखा होगा कि बीएड की वजह से यहाँ पर एक नोटिस आया है, एक स्टार बना हुआ है रिजल्ट के माध्यम में एनआईओएस और बीएड, बीएड इस बार जुड़ गया है कि भाई यह मामला माननीय कोर्ट के शामिल क्षेत्र का है और जैसे जैसे कोर्ट जो है फैसला करेगी उस तरीके से बीएड को रखा जाएगा या नहीं रखा जाएगा। अब समझने वाली बात यहाँ पर यह है कि सरकार की नाकामी सबसे पहली बात है, ठीक है ना। हम किसी पक्ष की बात नहीं करते भाई। अगर कल को btc बाहर होता या डीएलएड बाहर होता तो भी कहीं ना कहीं कुछ बच्चों को नुकसान होता है, कुछ बच्चे दुखी होते हैं। क्यों क्यों ऐसा सरकार काम करती है जिससे फॉर्म डलवाए जाएँ और फिर परीक्षा भी दिलवा देते हैं। देखिए कितने महान वर्ग लोग हैं, फॉर्म भी डलवा लो, करोड़ों रुपए हासिल कर लो और परीक्षा दिलवा लो, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन जब बात आती है नौकरी की, जब बात आती है एलिजिबिलिटी की, तो बात वहां से ये लोग खत्म हो जाते हैं, पता ही नहीं, अपना अपना देख लो। तो सरकार कहीं ना कहीं वो काम कर रही है। अब देखो इनकी साइट नहीं चल रही है, अब अगर साइट नहीं है, ये सही से रिजल्ट नहीं दे पा रहे तो भर्ती क्या देंगे। सबसे पहली बात तो आप देख लो।
अगर ये रिजल्ट नहीं दे पा रहे हैं तो भर्ती क्या देंगे? कोई भी सरकार होती है, इनका हमेशा का रहा है। दस साल पहले भी, पाँच साल पहले भी, छः साल पहले भी, आठ साल पहले भी इनकी डीएलएड वाली जो साइट है, रिजल्ट वाली जो साइट है, हमेशा ऐसी चली है, बिल्कुल एकदम से सरकारी वाली साइट, और सरकारी तो है ही, सिंपल सी बात आप समझ लीजिएगा। तो रिजल्ट को डाउनलोड कर लीजिएगा, बहुत आसान आसान सी चीज़ मैं बताता हूँ। रात्रि में एक बार ट्राई करिए, जो बच्चे खोल ले रहे हैं वो खोल रहा है, बारह से तेरह परसेंट रिजल्ट खुल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। अब जिनको जिन जिनका नहीं खुल रहा है तो वो परेशान हो चुके हैं कि थक चुके हैं, हार चुके हैं कि नहीं खोलेंगे, जब गेहूं की कटाई हो जाएगी तब खोलेंगे, जब जो है अगली सीजन आएगी तब खोलेंगे, है ना। तो बिल्कुल सही बात है आपकी भी, क्योंकि कितना खोलोगे आप, सिंपल सी बात है। तो बने रहिए हमारे साथ और आने वाले एग्जाम की बेहतरीन तैयारी करने के लिए सुपर टेट, btc, जो बीएड वाले बच्चे हैं, डीएलएड, एनआईओएस वाले बच्चे हैं, उन सभी से कहना चाहूँगा हार मत मानिएगा। सारे बच्चों के लिए प्लेटफॉर्म आप सभी के लिए एक बेहतरीन न्यूज़ लेकर, एक बेहतरीन कंटेंट लेकर, एक बेहतरीन स्कोर होता है जब जब एग्जाम आपका निकलता है। तो रिजल्ट चेक हो जाएगा, जैसे चेक हो जाए वैसे नंबर आप कमेंट कीजिएगा। बहुत स्वागत है, वंदे मातरम।